Assalamu alaikum and good morning student. Welcome to ForwardPublicSchool e-learning class, class 4th, subject Urdu A, chapter 4, Hamara Parcham, part 2, written work.
And I am your teacher Shazia Niazi.
Student आए अब हम अपनी कॉपी पे रिटन वर्क स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप अपने नेक्स्ट पेज पर सबक नंबर चार लिखेंगे, हेडिंग देंगे और चैप्टर का नाम लिखेंगे हमारा परचम। उसके बाद आप लोगों ने जब हमारा परचम की हेडिंग दे देंगे, उसके बाद आप लोग आएंगे फहरिस्त पर, फहरिस्त की हेडिंग देंगे और लिखेंगे अल्फाज मायनी सेवन, मुख्तसर सवालात टू, तफसीली सवालात थ्री, सवालिया जुमले बनाएं सिक्स, जुमले बनाएं ये आपके पास हैं फोर, खाली जगह पोर five, tick and cross four. ये लिखने के बाद आप लोगों ने बेटे फिनिशिंग लाइन लगानी है। फिनिशिंग लाइन लगाने के बाद आप लोगों ने अपने न्यू पेज पर अल्फाज मायनी के लिए पेज रेडी करना है। स्टूडेंट न्यू पेज पर भी आप लोगों ने सबक नंबर चार की हेडिंग देनी है और चैप्टर का नाम भी लिखना है हमारा परचम। उसके बाद आप लोग अपनी कॉपी के सेंटर में एक लाइन लगाएंगे और एक कॉलम में आप लोग लिखेंगे अल्फाज, दूसरे कॉलम में आप लोग लिखेंगे मायनी। तो चलें स्टार्ट करते हैं। हमारे पास पहला लफ्ज है शनाख्त। शनाख्त का मतलब है पहचान। शादाबी ताजगी, सरनिगु झुकना, हुस्न कारकर्दगी बेहतरीन काम, हिलाल पहली रात का चांद, इफ्तिताह काम का आगाज, अकलियतें कम तादाद में और ये ब्रैकेट में लिखेंगे अकलियत की जमा। इसके बाद बेटे आप लोगों ने फिनिशिंग लाइन ड्रॉ करनी है और अपने न्यू पेज पर आ जाना है। स्टूडेंट हमारे पास सवाल नंबर दो है मुख्तसर सवालात। आप लोग मुख्तसर सवालात की हेडिंग अपनी कॉपी में दें। उसके बाद सवाल नंबर एक लिखें, हमारे परचम का इंतखाब कब और किसने किया क्वेश्चन मार्क। इसका जवाब आप लोग लिखेंगे, हमारे परचम का इंतखाब 11 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पहली असम्बली में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने किया। आपका क्वेश्चन यहाँ खत्म हुआ। आप लोगों ने फिनिशिंग लाइन लगानी है और सवाल नंबर दो स्टार्ट करना है। सवाल नंबर दो है, परचम पर हिलाल और सितारा क्या जाहिर करते हैं क्वेश्चन मार्क। जवाब है, हिलाल बुलंदी और अजमत का निशान है, सितारा रोशनी और इल्म को जाहिर करता है। इसके बाद आप लोगों ने फिनिशिंग लाइन लगानी है। मुख्तसर सवालात जवाबात के बाद हमारे पास सवाल नंबर थ्री, थ्री है तफसीली सवालात। तो चलें अब तफसीली सवालात जवाबात की हेडिंग दें और सवाल नंबर वन स्टार्ट करते हैं। पाकिस्तान के परचम के कितने रंग हैं और कौन सा रंग क्या जाहिर करता है क्वेश्चन मार्क।
जवाब आप लोग लिखेंगे, पाकिस्तान के परचम के दो रंग हैं, गहरा सब्ज और सफ़ेद। दरमियान में एक हिलाल और सितारा बना हुआ है। परचम का सब्ज रंग शादाबी और सफ़ेद रंग अमन और खुशहाली को ज़ाहिर करता है। आपका लॉन्ग क्वेश्चन वन कंप्लीट हुआ, आप लोगों ने फिनिशिंग लाइन लगानी है। सेकेंड लाइन से अपना क्वेश्चन नंबर टू लिखना है। क्वेश्चन नंबर टू, कौमी परचम लहराने की अव्वलीन तकरीब किन के हाथों अंजाम पाई? क्वेश्चन मार्क। जवाब आप लोग लिखेंगे, कौमी परचम लहराने की इफ्तिताही तकरीब कराची में मौलाना शबीर अहमद उस्मानी और ढाका में मौलाना ज़फ़र अहमद के हाथों अंजाम पाई। आप लोगों ने फिनिशिंग लाइन लगानी है और अपना न्यू क्वेश्चन लिखना है। सवाल नंबर तीन आपके पास है, कौमी परचम किसने तैयार किया था? क्वेश्चन मार्क। जवाब लिखेंगे, कौमी परचम मास्टर अफजाल हुसैन ने तैयार किया था। आपने तहरीक पाकिस्तान में हिस्सा लिया था। आपको हुकूमत ने सदारती अवार्ड दिया, मगर आप ये अवार्ड पा ना सके। हमारा next question question number four, दिए गए जुमलों को सवालिया जुमलों में तब्दील करें। नंबर वन, मस्बत जुमला है हमारे पास, कौमी परचम किसी भी मुल्क और कौम की शनाख्त होता है। अब आप इससे सवालिया जुमला कैसे बनाएँगे? आप मस्बत जुमला जो आपको नज़र आ रहा है इसके फर्स्ट में शुरू में क्या लगा दें और आखिर में क्वेश्चन मार्क लगा दें तो आपका सवालिया जुमला बन जाता है। अब सवालिया जुमला देखते हैं, क्या कौमी परचम किसी भी मुल्क और कौम की शनाख्त होता है? क्वेश्चन मार्क। मस्बत जुमला नंबर टू, पाकिस्तान का कौमी परचम गहरे सब्ज रंग का है। सवालिया जुमला, क्या पाकिस्तान का कौमी परचम गहरे सब्ज रंग का है? क्वेश्चन मार्क। नंबर थ्री हमारे पास सवालिया जुमला मस्बत जुमला है, पाँच कोनों वाला सितारा रोशनी और इल्म को जाहिर करता है। सवालिया जुमला, क्या पाँच कोनों वाला सितारा रोशनी और इल्म को जाहिर करता है? क्वेश्चन मार्क। नंबर फोर मस्बत जुमला हमारे पास है, वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान ने दो परचम असम्बली में कायद आज़म को पेश किए। सवालिया जुमला है हमारे पास, क्या वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान ने दो परचम असम्बली में कायद आज़म को पेश किए? क्वेश्चन मार्क। नंबर फाइव मस्बत जुमला, कायद आज़म ने दो में से एक परचम को मुंतखब किया। सवालिया जुमला, क्या कायद आज़म ने दो में से एक परचम को मुंतखब किया? क्वेश्चन मार्क।
मस्बत सिक्स जुमला है हमारे पास। तमाम सरकारी इमारत पर परचम सितारा और हिलाल लहराया जाता है। सवालिया जुमला, क्या तमाम सरकारी इमारत पर परचम सितारा और हिलाल लहराया जाता है? क्वेश्चन मार्क। आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, आपने फिनिशिंग लाइन लगानी है और आप लोगों ने नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है, जुमले बनाएँ। आप लोगों ने अपनी कॉपी के साइड पर एक कॉलम बनाना है, लाइन ड्रॉ करनी है। एक साइड पे आप लोगों ने अल्फाज लिखने हैं और दूसरी साइड पे आप लोगों ने जुमले लिखने हैं। आपके पास नंबर वन लफ्ज है जिसका आप जुमला बनाएँगे, शनाख्त, और जुमला बनाएँगे हमारी शनाख्त पाकिस्तान है। नंबर टू शादाबी, चमन की शादाबी नज़रों को अच्छी लगती है। नंबर थ्री सरनिगू, किसी कौमी शख्सियत की वफात पर परचम सरनिगू, सरनिगू कर दिया जाता है। नंबर फोर हिलाल, हमारे परचम पर हिलाल बना हुआ है। इसको बेटे आप लोगों ने यहाँ पे आपका क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, अल्फाज जुमले कंप्लीट हुए। उसके बाद आप लोगों ने फिनिशिंग लाइन लगानी है और न्यू क्वेश्चन लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, खाली जगह पुर करें। नंबर वन है, कौमी परचम किसी भी मुल्क की डैश होता है, डैश में आप लोग लिखेंगे शनाख्त। नंबर टू है, कौमी परचम तमाम मजहबी और कौमी तकरीबात पर डैश जाता है, डैश में आप लोग लिखेंगे लहराया। नंबर थ्री, हमारा कौमी परचम असम्बली में डैश ने पेश किया, डैश में आप लोग लिखेंगे Liaquat Ali Khan. Number four, dash ने कौमी परचम मंजूर किया, डैश में आप लोग लिखेंगे कायदे आजम। नंबर फाइव, डैश ने कौमी परचम तैयार किया और डैश में आप लोग लिखेंगे मास्टर अफजाल हुसैन। बेटे यहाँ पर आपका खाली जगह पुर का क्वेश्चन खत्म होता है, फिनिशिंग लाइन लगाएँ और अपना क्वेश्चन नंबर सेवन आप लोग लिखेंगे tick and cross. Number one में है, परचम का इंतखाब 11 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ, टिक लगाएँगे। नंबर टू, हमारे परचम का रंग नीला है, क्रॉस लगाएँगे। नंबर थ्री, गहरा सब्ज रंग शादाबी को जाहिर करता है, टिक लगाएँगे। नंबर फोर, सफेद रंग अकलियतों को जाहिर करता है, यहाँ पे भी आप लोगों ने टिक लगाना है। आपका क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, आप लोगों ने फिनिशिंग लाइन लगानी है और इसके साथ यहाँ पर आपका चैप्टर भी कंप्लीट होता है। This is the end of chapter four written work and we will do chapter 5 in our next class. Thank you and Allah Hafiz. Stay home, stay safe.